कई लोग होते हैं जो एक कार्य जो साधरन तरीके से भी हो सकता है उसे भी बड़ी ही टेड़े मेड़े रास्ते से करते हैं टेड़े मेड़े तरीकों से करते हैं कहानी में आपको सुनाता हूँ एक आदमी था जो बहुत दूर से पानी लाता था एक दिन बुद्ध ने उस आदमी को सुझाव दिया कि दूर से पानी तुम लाते हो क्यों नहीं अपने घर के पास एक कुवा खोद लेते हैं हमेशा के लिए पानी की समझ्या से छुटकारा मिल जाएगा तो सलह मान कर उस आदमी ने कुवा खोधना शुरू किया लेकिन साथ आठ पृट खोधने के बाद उससे पानी तो क्या गेली मिट्टी का भी चिन नहीं मिला तो उसने वे जगह छोड़कर दूसरी जगह पर खोधाई शुरू की लेकिन दस फिट खोदने के बाद भी उसमें पानी नहीं निकला उसने फिर तीसरी जगा कुवाँ खोदना शुरू किया लेकिन यहां भी उसे निराशा ही हाथ लगी इस क्रम में उसने आठ दस फिट के दस कुवें खोद डाले लेकिन पानी कहीं नहीं मिला वेव्यक्ति निराश होकर बुद्ध के पास गया उसने बुद्ध को बताया कि में ने दस कुवें खोद डाले अगर पानी एक में भी नहीं निकला बुद्ध को बड़ा आश्र हुआ वे स्वेम चल कर उस इस्थान पर आये जहां उसने दस गड़े खोदे हुए थे बुद्ध ने उन गड़ों की गहराई देखी और सारा माजरा समझ ले फिर वे बोले है बंते दस कुवें खोदने की बजाए तुम एक कुवें में ही अपना सारा परिश्रम लगाते तो पानी गब का मिल गया होता तुम सब गड़ों को अभी बंत कर दो किवल एक को गहरा करते जाओ पानी निकल आएगा उसने बुद्ध की बात मान कर इसा किया और परिणाम शरूप कुवां पूर्ण होते ही पानी निकल आया और फिर सब ने पुद्ध की जेजेकार की साथियों इस कहानी से आप बस ये न देखें कि हमें कुवा खोदना है तो हम ऐसा करेंगे ये कहानी आपको बहुत बड़ी शिक्षा अपने जीवन से संबंदित देती है ये हर उस आसफल व्यक्ति की कहानी है जो चाहता है कि मैं ये भी कर लू मैं ये भी कर लू मैं ये भी कर लू वो हर तरह के कारी को करना चाहता है और एक भी कारी को पूरा नहीं कर पाता है उसी तरह ये भी देखा होगा कि हम हर रिस्ते को कई तरह के रिस्ते बनाते रहते हैं सेकडो दोस्त बनाते हैं लेकिन एक भी दोस्त हमारा गहरा नहीं होता है इनसान चार चार पांच पांच दस दस बच्चों को जन्म देता है लेकिन एक भी वो उसका बच्चा ऐसा नहीं होता जो महान हो कि तु अगर एक ही दोस्त हो और वो बहुत गहरा हो एक ही बच्चा हो, एक ही फिशु हो, लड़का हो, लड़की हो, जो भी हो लेकिन महाग्यानी हो, एक ही लक्ष हो, लेकिन बहुत बड़ा हो तो आप उसमें जितनी गहरे जाते जाएंगे आपको सफलता हर कदम कदम पर मिलती जाएगी